आपके साथ मैं आपके तूनुम् राश्टवादी कॉंगेस पार्टी के चीफ शरत पवाज शिवसेना सांसथ संजर राऊउत और उनके भाई सुनिल राऊउत को शुकरवार को जान से माने की धमकी मिली पवार को धमकी देने के मामले में मुंबई पुलिस ने दो लोगों को हिरासत में लिया है संजाराउद ने कहा कि पुलिस इस मामले में कुछ लोगों को पकड़ा है वे सबी भाशपा से जुड़े हैं महाराश के मुक्यमंदर एकनाचिंदे ने कहा कि शरत पवार को धंकी मिली है सरकार इस मुद्दे पर गंबीर है मैंने खुद पुलिस के अधिकारियों से बात कर जाच के निर्देश दिये हैं पवार सीनिय लीडर हैं हम उनका सम्मान करते हैं उनकी सुरक्षा ख्याल रखा जाएगा जरुरत पड़ी तो उनकी सुरक्षा भी बढ़ाई जाएगी महाराश के डिप्टी सीम देवेंद फंडविस ने कहा कि हमार आशनितिक मद्बेत हैं लेकिन किसी भी नेता को धंकी बरदाश नहीं की जाएगी पुलिस को मामले में कारवाई करने का निदेश दिया गया है शरत पवार की बेटी उलोकसबा सांसेत उप्रिया सुले ने शुकरवाद दोपर मुंबई पुलिस कमिशनर से मुलाकात की उन्होंने पिता को मिल रही धंकियों की शिकायत की इसके बाद उन्होंने मीडिया से बात करते वे कहा कि परवाज साहब को वाटसेप पर धमकी बरा मैसेच मिला था मैं पुलिस को इस जानकारी देने आई थी महाराष्ट के ग्रामंत्री और केंद्री ग्रामंत्री ने मेरी अपील की है कि इस पर जल्द पर जल्द कारवाई की जाए राज्य में इसी निश्दे स्थिर की जाशनिती बंद होना चाहिए उदर ठाकरे गुट के विधायक सुनिल राओत ने बताया कि संजर राओत मुझे कल से धमकी भरे फोन आ रहे हैं फोन करने वाले हमें जान से माने की धमकी दे रहे हैं और मीडिया से बात न करने के लिए कहा गया है मुंबई पुलिस आयक्त और राज्य के ग्राम मंद्री को घटना के बारे में सुझित कर दिया कया है इसी के साथ बने रेश्यने जिन्ने के साथ धन्यवाद